हिंदु धर में तुलसी को पवित्र पूजने माना जाता है क्योंकि तुलसी को मालक्षमी का सरूप माना जाता है तुलसी के पोधी में कई आईर्वेदिक गुण भी पाया जाते है कहते हैं तुलसी की पती, तुलसी की जड़ और तुलसी की बीज में कैई गुर मोजूद होते हैं जो बहुत फलदाई होते हैं ठीक उसी तरह तुलसी की मजरी भी विसे सलाबकारी होती है तुलसी के पोधे पर जब मजरी आने लगे तो इसे बहुत ही सुपसंकेत माना जाता है कहते हैं जब तुलसी की मजरी आए तो समझे मालक्ष्मी आपर महरबन होने वाली है आज के सेडियों में हम आपको तुलसी की मजरी के कुछ उपाय बताने वाले है इन उपायों से मालक्ष्मी और भवान विश्रू की किरपा घर परिवार पर बनी रहती है यदि आप आर्थी तेंगी से परिशान है, घर में शुक्षानती नहीं रहती, रोज रोज लड़ाई जगड़े होते हैं ये विवा में किसी तरह की समस्या आ रही है, तो तुलसी की मंजरी के ये उपाय आपकी समस्या को कम कर सकते हैं तुलसी को धन की देवी मालक्ष्मी का स्वेरूत माना जाता है कहते हैं तुलसी कोई साधन पोधर नहीं है तुलसी में शाक्षात मालक्षमी का वास होता है सास्ट कहता है कि तुलसी के पोधे पर हरी मंजरी का आना बहुत ही शुमाना जाता है जोती सास्ट में तुलसी की मंजरी के कुछ उपाय बताये गए हैं जिनको करने से मालक्षमी प्रसन होती हैं और विप्ति को धनलाब मिलना लगता है। तो चले जानते हैं दुलसी की मजरी के किये जाने वाले उपायों के बारे में। नमबर एक शुक्रवार का दिन मालक्षमी को अरपित होता है। कहते हैं इस दिन तुलसी की मज़ी को तोड़ कर पीले रंग के कपड़े में बांग ले और मालक्षमी के आगया अर्पित कर दें शाम के समय इसको उठा कर अपने तिजोरी में या पर्स में जहां पराप पैसे रखते हैं वहां रखते माना चाता है ऐसा करने से जीवन में पैसा कहीं पर रुका हुआ है या पैसा मिलने लगता है और आयमें भी प्रत्धी होती है नमबर ती यदि आप चाते हैं कि आपकी घर में मालक्षमी का वास हो मालक्षमी की किरपा आपकी घर परिवार पर बनी रहे तो तुलसी की मज़ी को एक लार रंग के कपड़े में बांद कर घर के धन के सान पर रख दें ऐसा करने से आर्थिक समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है नमबर चार जिस घर में हमेशा कले-खलेश रहता है या लड़ाई जगड़े होती है या अकसर मांसिक तनाव होता है तो इसके लिए तुलसी की मज़ी विसेश होती है गंगा जल में तुलसी की मज़ी को डाल कर घर के उत्तरचा में रख दे अब बगले दिन सुहे के समय इस जल का पूरे घर में चुड़काव करें लेकिन ध्यान रखें कि तुलसी की मज़ी पैरों में नहीं गिलनी चाहिए इस उपाई से घर की नकारात्म कुर्चा दूर होती है और घर का माहौल खुशनुमा होता है घर में सुख संपन्ता शानती बनी रहती है तुलसी की मज़ी का यह उपाई शुकरवार के दिन करना बहुत ही शुमाना जाता है मालक्षमी की पूझाय करते समय शुकरवार के दिन तुलसी की मज़ी चरूर अर्पित कर कहते हैं इस उपाई को करने से शादी में आने वाली बाधाय दूर होती है और शादी के जल्द ही योग बनने लगते हैं तुलसी की मजरे को तोड़कर पूज़ा के स्थान पर रखने से यह धन को अपनी और खेच दिया घर में सदयाव सुख सम्रद्धी का वास होता है तुलसी को शाक्षाद, दूसरों का मालक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है यदि आप मंजरी को मातालक्ष्मी की तस्वीर के पास रखते हैं तो ये बहुती शुम माना जाता है नमबर आठ, आर्थी तंगी को दूर करना चाहते हैं फैस रुकत नहीं है, बरकत नहीं होती, धन से समद्धि समस्याओं का सामना आपको करना पड़ता है। तो घर की उत्तर पूरोधिशा य्या पूरोधिशा में तुल्सी की मंजरी को किसी पवितर सान पर रखे। ऐसा करने से कभी भी धन की कमे नहीं होगी और धन आई की मार्ग खुलने लगेंगे। नमबर नो, तुलसी की मंजरी के पानी से सिवलिंग का अभिशेक करने से जीवन में सकरात्मा कूर्चा का संचार होता है और शिव पूशन का लाब भी मलता है। तावे के लोटे में थोड़ा सा जल लेकर उसमें तुलसी की मंजरी डालकर थोड़ी देर के लिए ढखका रख दे। फिर इस जल से शिवलिंग का अभिशेक करे। इन उपाय से जीवन की सभी तहकी बाधाय दोर होती है। कहते हैं भगवान शिव और गणेश जी को तुलसी अरपित नहीं की जाती। लेकिन आप तुलसी की मंजरी भगवान शिव और गणेश को अरपित कर सकते हैं। नमबर दस हिंदु धर्म के नुसार रोजाना तुलसी पर जल चड़ाकर सुबह शाम दीपक चलाकर तुलसी की पूजा करने से घर में धन की देवी मा लक्ष्मी का वास होता है। इस तरह से तुलसी की मजरी के कैई उपाय करके जीवन में चली आ रही समस्याओं से मुक्त पासकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो दोस्तों के साथ लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद।